कोदम सिंग नगर जनपत के 70 विधान सभाद छेत्र खटीमा से नव निर्वाचित कॉंग्रेस के विधायक भुवन काप्री का आज खटीमा के वार्ड नंबर 13 वासियों ने भुवन काप्री की जीत की खुशी में उनका माल्यार पज़ किया साथी उन्हें शौल उढ़ा कर और चांदी का मुकुट पहना कर ढोल नगालों के साथ जोरदार स्वागत सम्मान किया इस अफसर पर भुमी सेन मंदिर के अध्यक्ष बाबा नंदलाल गिरी ने नव दिर्वाचित विधायक भुवन काप्री को इमानदार, स्वच और साफ छवी बताते हुए उनके संघर्षों और कारिशयली की सराहना की विधायक भुवन काप्री ने जनता से मिले आश्रवाद और प्यार का आभार व्यक्त करते हुए बताया कि जनता के विश्वास पर वे खरे उतरेंगे साथ ही जनता की समस्याओं का भी निराकरण जरूर करेंगे जनता का जुनून था जनता का सवबाग है कि ऐसा विधायक मिले हैं जो कुछ असामाजीक टत्तों ने बतनाम करने की कोसिश करी मगर जिसको राके साहिया मार सके ना कोई खैसा है ना जिसको आतकन को आर्ची कई पढ़े लेकर आर्ची क्या जो सत्त है वह भगवान जानता है इसलिए सत्तता की विच़्ियरु और जो जलाली प्रता करने वाले ऐसी लोगों को जनता ने उभूतुर जबाब दिया और भारी बहमत से हरा है और भारी मोच से जीतने की बाद जे थी कि प हाड़े भार भूवन कापडी जी जो हारे थे वो हारे नहीं थे जी उपर वाली भाबा भून सेंट महराज की किरपा थी कि अगली बार बेटा तुझे एक CM को हराना है तू इस बार हार और अगली बार CM को हराना है